Class 9 science पाठ 11 कार्य तथा ऊर्जा के क्वेश्चन आंसर्स। प्रथम प्रश्न है, निम्न सूचीबद्ध क्रियाकलापों को ध्यान से देखिए, अपनी कार्य शब्द की व्याख्या के आधार पर तर्क दीजिए कि इनमें कार्य हो रहा है अथवा नहीं। प्रथम है कि सुमा है वो एक तालाब में तैर रही है, तो इसमें क्या होगा कि इस स्थिति में हम यह कह सकते हैं कि इसमें कार्य है वो संपादित हो रहा है, लेकिन यहाँ कार्य है वो क्या है, ऋणात्मक, क्योंकि बल है वो सुमा जो पीछे की ओर आरोपित तो कर रही है, जबकि उसका जो विस्थापन है वो आगे की दिशा में हो रहा है। सेकंड है कि एक गधे ने अपनी पीठ पर बोझा उठा रखा है। इस स्थिति में हम ये कहेंगे कि यहाँ पर कोई भी कार्य संपादित नहीं हो रहा है, क्योंकि बल है वो तो नीचे की ओर आरोपित किया जा रहा है, जबकि गधा है उसका जो विस्थापन है वो आगे की दिशा में हो रहा है। जबकि कार्य के जो संपादन के लिए हमें क्या करना होता है कि आरोपित बल की दिशा में और विस्थापन की दिशा समान होनी चाहिए, तभी हम ये कह सकते हैं कि कोई कार्य है वो संपादित हो रहा है। नेक्स्ट है, एक पवन चक्की कुएं से पानी उठा रही है, तो हाँ, इस स्थिति में हम यह कह सकते हैं कि यहाँ कार्य संपादित हो रहा है, क्योंकि बल है वो ऊपर की ओर आरोपित किया जा रहा है तो पानी भी पवन चक्की द्वारा ऊपर की ओर ही उठाया जा रहा है। नेक्स्ट है कि एक हरे पौधे में प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया हो रही है, तो इस स्थिति में भी कोई भी कार्य संपादित नहीं हो रहा है, क्योंकि न तो कोई बल आरोपित किया जा रहा है और न ही वस्तु है वो विस्थापित हो रही है। नेक्स्ट है कि एक इंजन ट्रेन को खींच रहा है, तो हाँ, इस स्थिति में कार्य है वो संपादित हो रहा है, क्योंकि इंजन है वो क्या कर रहा है कि रेलगाड़ी पर बल लगा रहा है और जिस दिशा में बल लगा रहा है उसी दिशा में वो रेलगाड़ी है वो विस्थापित भी हो रही है। तो इस हम इस स्थिति में हम कहेंगे यहाँ कार्य संपादित हो रहा है। नेक्स्ट है कि अनाज के दाने सूर्य की धूप में सूख रहे हैं, तो इस स्थिति में कोई भी कार्य संपादित नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ न तो कोई बल आरोपित किया जा रहा है और न ही कोई विस्थापन है वो हो रहा है। नेक्स्ट है कि एक पाल नाव पवन ऊर्जा के कारण गतिशील है, तो हाँ, इस स्थिति में हम यह कहेंगे कि यहाँ कार्य संपादित हो रहा है, क्योंकि पवन के कारण नाव उसी दिशा में विस्थापित हो रही है जिस दिशा में हवा उसे धकेल रही है, इसलिए यहाँ कार्य है वो हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक पिंड को धरती से किसी कोण पर फेंका जाता है, यह पिंड एक वक्र पथ पर चलता है और वापस धरती पर आ गिरता है। पिंड के पथ के प्रारंभिक तथा अंतिम बिंदु एक ही क्षैतिज रेखा पर स्थित है, तो पिंड और गुरुत्व बल द्वारा कितना कार्य किया गया?
तो इसका आंसर हम इस प्रकार लिखेंगे, जब पिंड है को किसी कोण पर फेंका जाता है तो वो क्या करता है कि एक वर्तीय पथ पर गति करके धरती पर वापस आ जाता है, इसलिए उसके द्वारा जो कार्य है वो क्या होगा, शून्य किया जाएगा, क्योंकि बल है उस पे जो बल है वो सदैव क्या होगा, विस्थापन की दिशा के लंबवत कार्य करेगा, अर्थात समकोण पर कार्य करेगा, इसलिए पिंड पर गुरुत्व बल द्वारा किया गया कार्य क्या होगा, शून्य होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, एक बैटरी है वो बल्ब जलाती है, इस प्रक्रम में होने वाले ऊर्जा परिवर्तनों का वर्णन कीजिए। बैटरी में क्या होती है, जो रासायनिक क्रिया होती है, जिससे क्या होता है कि जो रासायनिक ऊर्जा है वो विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होती है। विद्युत ऊर्जा बल्ब को जलाकर क्या करती है, प्रकाश ऊर्जा तथा ऊष्मा ऊर्जा में रूपांतरित हो जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है, 20 केजी द्रव्यमान पर लगने वाला कोई बल इसके वेग को 5 मीटर प्रति सेकंड से 2 मीटर सेकंड में परिवर्तित कर देता है, तो बल द्वारा किए गए कार्य का परिकलन कीजिए। तो हमें क्या दिया गया है कि वस्तु का द्रव्यमान है वो तो 20 किलोग्राम है, प्रारंभिक वेग है वो है 5 मीटर प्रति सेकंड, अंतिम वेग है वो 2 मीटर प्रति सेकंड दिया गया है। वस्तु की प्रारंभिक गतिज ऊर्जा क्या होगी, एक बटा दो एम यू स्क्वायर। तो प्रारंभिक गतिज ऊर्जा के ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, एक बटा दो इंटू बीस, प्रारंभिक वेग क्या है पांच, पांच का होल स्क्वायर करेंगे तो क्या प्राप्त होगा, ढाई सौ जूल। प्रारंभिक गतिज ऊर्जा में ढाई सौ जूल प्राप्त होगी। वस्तु की अंतिम गतिज ऊर्जा का भी यही फॉर्मूला होगा, एक बटा दो एम वी स्क्वायर होगा वहां। तो के टू बराबर एक बटा दो इंटू बीस इंटू दो का स्क्वायर, क्योंकि अंतिम वेग है वो दो दिया गया है। अंतिम गतिज ऊर्जा कितनी प्राप्त होगी, दस इंटू चार बराबर चालीस जूल, ये अंतिम गतिज ऊर्जा प्राप्त होगी। तो अतः किया गया कार्य क्या होगा, गतिज ऊर्जा में परिवर्तन, मतलब अंतिम गतिज ऊर्जा माइनस प्रारंभिक गतिज ऊर्जा होगा, वही किया गया कार्य के बराबर होगा। तो 40 माइनस ढाई सौ बराबर माइनस दो सौ दस जूल। तो यहाँ जो कार्य है वो ऋणात्मक है, इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर जो बल है वो विस्थापन की दिशा के विपरीत दिशा में लगता है, इसलिए यहाँ पर कार्य है वो ऋणात्मक प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट प्रश्न, 10 केजी द्रव्यमान का एक पिंड मेज पर ए बिंदु पर रखा है, इसे ए बिंदु तक लाया जाता है। यदि ए तथा बी को मिलाने वाली रेखा क्षैतिज है तो बिंदु पर गुरुत्व बल द्वारा किया गया कार्य कितना होगा, अपने उत्तर की व्याख्या कीजिए। तो हमें क्या दिया गया है कि गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा किया गया कार्य है वो इसमें शून्य होगा, क्योंकि 10 केजी द्रव्यमान को बिंदु ए से बिंदु बी तक क्योंकि क्षैतिज दिशा में ही विस्थापित किया गया है, पर गुरुत्वाकर्षण बल है वो क्या होता है, इस पर लंबवत है, इसलिए गुरुत्वाकर्षण बल और विस्थापन की दिशा में समकोण कोण है वो बनेगा। अतः क्या होगा कि गुरुत्वाकर्षण बल के द्वारा किया गया कार्य क्या होगा, शून्य होगा।
क्योंकि हम जानते हैं कि कार्य बराबर क्या होता है, बल इंटू विस्थापन एम जी एच। तो एम कितना है 10, जी 9.8 और एच विस्थापन है वो 0 हो रहा है, तो अतः कार्य का मान क्या होगा, शून्य। अतः पिंड पर गुरुत्व बल द्वारा किया गया कार्य क्या होगा, शून्य होगा। नेक्स्ट प्रश्न, मुक्त रूप से गिरते एक पिंड की स्थितिज ऊर्जा लगातार कम होती जाती है, क्या यह ऊर्जा संरक्षण नियम का उल्लंघन करती है, इसका कारण बताइए। तो किसी बिंदु पर स्थितिज ऊर्जा में जितनी कमी होती है गतिज ऊर्जा में उतनी ही वृद्धि होती है, क्योंकि किसी ऊंचाई h पर स्थितिज ऊर्जा है वो अधिकतम होती है। जैसे जैसे वस्तु क्या है वो नीचे गिरती है तो इसके क्या है वेग में भी वृद्धि होती है। तो जब वेग में वृद्धि होती है तो क्या होगा कि स्थितिज ऊर्जा में तो कमी होगी और गतिज ऊर्जा में वृद्धि होगी। इस प्रकार क्या होगा कि वस्तु है जो पृथ्वी की सतह से पर पहुँचने वाली होती है तब क्या होता है कि गतिज ऊर्जा है वो तो अधिकतम हो जाती है और स्थितिज ऊर्जा है वो न्यूनतम हो जाती है। इस प्रकार ऊर्जा है वो नष्ट नहीं होती बल्कि परिवर्तित होती है और प्रत्येक बिंदु पर क्या होता है, गतिज ऊर्जा प्लस स्थितिज ऊर्जा है वो हमेशा अचल रहती है। मतलब अगर गतिज ऊर्जा कम है तो स्थितिज ऊर्जा ज्यादा होगी और गतिज ऊर्जा ज्यादा है तो स्थितिज ऊर्जा कम होगी। कुल मिलाकर इन दोनों का मान हमेशा अचल ही रहता है। अतः हम कह सकते हैं कि ऊर्जा संरक्षण नियम का यहाँ उल्लंघन नहीं होता है। नेक्स्ट है, जब आप साइकिल चलाते हैं तो कौन-कौन से ऊर्जा रूपांतरण होती है? तो साइकिल चलाते समय क्या होता है, स्थितिज ऊर्जा है वो पेशीय ऊर्जा में और शरीर की पेशीय ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरित है वो हो जाती है। नेक्स्ट है, जब आप अपनी सारी शक्ति लगाकर एक बड़ी चट्टान को धकेलना चाहते हैं और उसे हिलाने में असफल हो जाते हैं तो क्या इस अवस्था में ऊर्जा का स्थानांतरण होता है? आपके द्वारा व्यय की गई ऊर्जा कहाँ चली जाती है? तो इसमें हम क्या लिखेंगे, जब अपनी सारी शक्ति लगाकर एक बड़ी चट्टान को धकेलने में हम असफल हो जाते हैं तो विस्थापन न होने के कारण हमने कोई कार्य नहीं किया है, क्योंकि कार्य करने के लिए हमें विस्थापन होना अति आवश्यक है। इसलिए ऊर्जा का तो स्थानांतरण या होगा जो ऊष्मा ऊर्जा में बदल जाता है, जो शरीर में जैव रासायनिक क्रियाएं करके पसीने और थकान के रूप में प्रकट होती है। नेक्स्ट प्रश्न है कि किसी घर में एक महीने की ऊर्जा 250 यूनिट व्यय हुई तो यह ऊर्जा जूल में कितनी होगी? तो कुल यूनिट कितनी की दी गई है, 250। तो हम जानते हैं कि एक किलो वाट घंटा कितना होता है, 1000 वाट इंटू एक हावर। एक हावर मतलब एक घंटा है वो 3600 सेकंड के बराबर होता है। तो इसको हम जूल में चेंज करेंगे तो क्या प्राप्त होगा? तीन पॉइंट छह इंटू दस की घात छह जूल है वो हमें प्राप्त होगा। एक किलो वाट घंटा कितने के बराबर होता है? तीन पॉइंट छह इंटू दस की घात छह जूल के बराबर होता है। तो हमें ढाई सौ यूनिट दी गई है तो ढाई सौ यूनिट को एक किलो वाट घंटा से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें कुल ऊर्जा है वो जूल में प्राप्त होगी। तो इसका मान होगा नौ इंटू दस की घात आठ जूल। नेक्स्ट प्रश्न है, चालीस केजी द्रव्यमान का एक पिंड धरती से पांच मीटर की ऊंचाई तक उठाया जाता है, इसकी स्थितिज ऊर्जा कितनी है? यदि पिंड को मुक्त रूप से गिरने दिया जाए तो पिंड ठीक आधे रास्ते पर है, उस समय इसकी गतिज ऊर्जा का परिकलन कीजिए। तो हमें दो प्रश्न पूछे गए हैं, इनके अलग-अलग आंसर देने हैं। पहले हमें दिया गया है कि पिंड का द्रव्यमान है वो चालीस केजी है, जी है वो दस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर है, ऊंचाई है वो पांच मीटर है। तो स्थितिज ऊर्जा क्या होती है? ई पोटेंशियल एनर्जी बराबर एम जी एच। तो एम कितना है? चालीस, जी है दस, एच है पांच, तो स्थितिज ऊर्जा होगी दो हजार जूल। जब वस्तु आधी ऊंचाई पर होती है तब मुक्त रूप से गिरने पर प्रारंभिक वेग कितना होगा? तो u बराबर जीरो है, ऊपर से मुक्त रूप से गिर रही है तो प्रारंभिक वेग क्या होगा? शून्य। ऊंचाई है वो आधी ऊंचाई हमें पूछा गया है तो पांच, आधी ऊंचाई क्या हो जाएगी? पांच बटा दो बराबर ढाई मीटर। और जी है वो दस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर दिया गया है। तो गति के तीसरे नियम से v square equal to U square plus two G H. प्रारंभिक वेग है वो शून्य है, h का मान दो पॉइंट पांच है, g है वो दस है, तो we square का मान क्या होगा? पचास। पिंड की गतिज ऊर्जा क्या होगी जब वह आधी ऊंचाई पर होता है? तो एक बटा दो M V square equal to एक बटा दो एम है चालीस है, we square पचास है, तो गतिज ऊर्जा का मान होगा हजार जूल। नेक्स्ट प्रश्न है कि पृथ्वी के चारों ओर घूमते हुए किसी उपग्रह पर गुरुत्व बल द्वारा कितना कार्य किया जाएगा? अपने उत्तर को तर्क संगत बनाइए। तो हम यहाँ कहेंगे कि पृथ्वी है वो उपग्रह पर गुरुत्व बल द्वारा किया गया कार्य है वो क्योंकि शून्य होगा, क्योंकि उपग्रह पर कार्यरत गुरुत्व बल और विस्थापन की दिशा के बीच क्या है, नब्बे डिग्री का कोण बनता है। तो किया गया कार्य क्या होगा? बल इंटू विस्थापन इंटू कोस थीटा। तो यहाँ थीटा है वो 90 डिग्री है, तो इसलिए कोस 90 बराबर जीरो होगा। तो किया गया कार्य है वो उसका मान होगा शून्य। अतः एक समान वृत्तीय गति की स्थिति में किया गया कुल कार्य क्या होगा? शून्य होगा। नेक्स्ट प्रश्न, क्या किसी पिंड पर लगने वाले किसी भी बल की अनुपस्थिति में इसका विस्थापन हो सकता है? सोचिए, इस प्रश्न के बारे में अपने मित्रों तथा अध्यापकों से विचार विमर्श कीजिए।
तो इसका आंसर क्या होगा कि किसी पिंड पर लगने वाले किसी भी बल की अनुपस्थिति में इसका विस्थापन हो सकता है। यदि पिंड समान वेग से पहले से ही चला आ रहा है तो किसी बल की अनुपस्थिति में यह पूर्ववत उसी वेग से चलता रहेगा, अतः इसका विस्थापन है वो संभव है। यदि पिंड विरामावस्था में है तो किसी बल की अनुपस्थिति में इसका विस्थापन संभव नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न, कोई मनुष्य भूसे के एक गट्ठर को अपने सिर पर 30 मिनट तक रखे रहता है और थक जाता है, क्या उसने कुछ कार्य किया है या नहीं? अपने उत्तर को तर्क संगत बनाइए। तो इसका आंसर होगा कि कोई मनुष्य भूसे के एक गट्ठर को अपने सिर पर 30 मिनट तक रखे रहता है और थक जाता है, पर उसने किसी भी दिशा में कोई विस्थापन नहीं किया है, तो उसने कोई भी कार्य है वो भी नहीं किया है। नेक्स्ट प्रश्न, एक विद्युत हीटर की घोषित शक्ति है वो 1500 वाट दी गई है, 10 घंटे में यह कितनी ऊर्जा का उपयोग करेगा यह हमें बताना है। तो हमें क्या दिया गया है कि शक्ति है वो 1500 वाट दी गई है, समय है वो 10 घंटे दिया गया है, तो हमें ऊर्जा का मान बताना है। तो हम जानते हैं कि शक्ति बराबर W by T, P बराबर W by T, कार्य बटा समय मतलब ऊर्जा बटा समय। तो W बराबर होगा P इंटू टी बराबर कितना होगा 1500 इंटू दस वाट इंटू घंटे। तो W बराबर 1500 इंटू दस बटा हजार, इसको हम किलोवाट में चेंज करने के लिए हम इसमें हजार का भाग दे देंगे। तो कार्य मतलब ऊर्जा का मान क्या होगा 15 किलोवाट घंटा बराबर 15 यूनिट, क्योंकि एक यूनिट बराबर क्या होता है 1 किलोवाट आवर। तो इसका मान हो जाएगा 15 यूनिट। 10 घंटे में यह 15 यूनिट है वो ऊर्जा का उपयोग करेगा। नेक्स्ट प्रश्न, जब हम किसी सरल लोलक के गोलक को एक ओर ले जाकर छोड़ते हैं तो यह दोलन करने लगता है। इसमें होने वाले ऊर्जा परिवर्तनों की चर्चा करते हुए ऊर्जा संरक्षण के नियम को स्पष्ट कीजिए। गोलक कुछ समय पश्चात है वो विराम अवस्था में क्यों आ जाता है, अंततः इसकी ऊर्जा का क्या होता है, क्या यह ऊर्जा संरक्षण के नियम का उल्लंघन है? तो यह सभी इनका आंसर हमें देना है। प्रारंभ में क्या है कि सरल लोलक है वो विराम अवस्था में होता है। इस स्थिति, इस स्थिति में लोलक की स्थिति ए होती है, यह मध्य स्थिति हो कहलाती है। जब इसे स्थिति बी तक धकेला जाता है और फिर इसे छोड़ दिया जाता है तब निम्न स्थितियां होती है। जब लोलक का गोलक स्थिति बी पर होता है, स्थिति बी है ये, ये पॉइंट है स्थिति बी, तो उसमें क्या है केवल स्थितिज ऊर्जा होती है। जैसे ही गोलक स्थिति बी से स्थिति ए की तरफ गति करता है, यह है ए, तो क्या आरंभ करता है तो उसकी स्थितिज ऊर्जा है वो तो घटती जाती है और उसकी गतिज ऊर्जा है वो बढ़ती जाती है।
जब गोलक मध्य स्थिति ए पर पहुँचता है तो उसमें केवल गतिज ऊर्जा होती है। ठीक इसके विपरीत जैसे ही गोलक स्थिति ए से स्थिति सी, ये है स्थिति सी पर पहुँचता है तो उसकी गतिज ऊर्जा है वो तो घटने लगती है, परंतु उसमें स्थितिज ऊर्जा है वो बढ़ने लगती है। इस प्रकार चरम स्थिति सी पर पहुंचकर गोलक है वो अत्यंत कम समय के लिए रुकता है, इसलिए स्थिति सी पर गोलक में केवल स्थितिज ऊर्जा ही होती है। इससे हम यह निष्कर्ष निकालते हैं कि चरम स्थिति बी और सी पर लोलक के गोलक की क्या है, जो कुल ऊर्जा है वो स्थितिज ऊर्जा के रूप में ही होती है, जबकि मध्य स्थिति ए पर लोलक के गोलक की संपूर्ण ऊर्जा गतिज ऊर्जा होती है। अन्य सभी माध्यमिक स्थितियों पर सरल लोलक के गोलक की ऊर्जा है वो आंशिक है, मतलब पार्शियली या तो स्थितिज ऊर्जा या वो गतिज ऊर्जा होती है, परंतु किसी भी समय पर दोलन करते हुए लोलक की कुल ऊर्जा वही या संरक्षित रहती है, अर्थात kinetic energy plus potential energy equal to अचल ही रहती है। अंततः घर्षण बल और वायु के प्रति अवरोध के कारण सरल लोलक का जो गोलक है वो विराम अवस्था में आ जाता है। ऐसा इसलिए होता है कि जो वायु के प्रतिरोध का सामना करने में ऊर्जा है वो उसकी व्यय होती है। सरल लोलक का जो गोलक है जो वायु का प्रतिरोध का भी सामना करता है, जिससे क्या है उसकी ऊर्जा है वो व्यय होती है। इस प्रकार क्या होती है, दोलन करते हुए गोलक की जो यांत्रिक ऊर्जा है वो धीरे धीरे ऊष्मा या ताप ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। स्पष्टतः इस स्थिति में भी ऊर्जा संरक्षण नियम का उल्लंघन है वो नहीं होता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि एम द्रव्यमान का एक पिंड एक नियत वेग v से गतिशील है, पिंड पर कितना कार्य करना चाहिए कि यह विराम अवस्था में आ जाए। द्रव्यमान है वो m दिया गया है, वेग है वो v है, पिंड की गतिज ऊर्जा एक बटा दो एम वी स्क्वायर दी गई है। द्रव्यमान है वो m है, वेग v है, पिंड की गतिज ऊर्जा एक बटा दो एम वी स्क्वायर दी गई है। यह पिंड क्या है वो गति में है, तो अतः इस पिंड को विरामावस्था में लाने के लिए समान मात्रा में कार्य करने की आवश्यकता होगी, अर्थात पिंड पर किया जाने वाला कार्य क्या होगा, एक बटा दो एम वी स्क्वायर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि 1500 किलोग्राम द्रव्यमान की कार को जो 60 किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से चल रही है को रोकने के लिए किए गए कार्य का परिकलन कीजिए। तो दिया गया है कि द्रव्यमान बराबर 1500 केजी है, वेग 60 किलोमीटर प्रति घंटा है, इसको मीटर प्रति सेकंड में चेंज करने के लिए हम पांच बटा अठारह से गुणा करेंगे, तो इसका मान क्या प्राप्त होगा, एक सौ पचास बटा नौ मीटर प्रति सेकंड। कार को रोकने के लिए किए गए कार्य का मान क्या होता है, एक बटा दो एम वी स्क्वायर होता है। तो एक बटा दो इंटू पंद्रह सौ इंटू एक सौ पचास बटा नौ का होल स्क्वायर, इसको सोल्व करने पर हमें क्या मान प्राप्त होगा, दो लाख आठ हजार तीन सौ तैतीस पॉइंट तैतीस जूल है, वो इस कार्य का मान है, वो प्राप्त होगा। नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से प्रत्येक स्थिति में एम द्रव्यमान के एक पिंड पर एक बल लग रहा है। विस्थापन की दिशा पश्चिम से पूर्व की ओर है, जो एक लंबे तीर से प्रदर्शित की गई है। तो चित्रों को ध्यानपूर्वक देखिए और बताइए कि किया गया कार्य ऋणात्मक है, धनात्मक है या शून्य है। तो इसमें फर्स्ट में जो किया गया कार्य है वो शून्य है, क्योंकि बल तथा विस्थापन की दिशा है वो लंबवत है। दूसरे में कार्य है वो धनात्मक है, क्योंकि बल तथा विस्थापन की दिशा समान है। तीसरे में कार्य है वो ऋणात्मक है, क्योंकि बल तथा विस्थापन की दिशा है वो विपरीत है। सोनी कहती है कि किसी वस्तु पर त्वरण शून्य हो सकता है, चाहे उस पर बल कार्य कर रहे हो। क्या आप उससे सहमत हैं, बताइए क्यों? तो इसका आंसर होगा कि हम सोनी के इस कथन से सहमत हैं। यदि किसी वस्तु पर अगर अनेक बल है वो कार्य कर रहे हैं और उनका परिणामी बल अर्थात नेट बल शून्य हो तो वस्तु का त्वरण है वो भी शून्य ही होगा। F equal to M A होता है, अगर बल है वो जीरो है परिणामी बल तो m इंटू ए है वो शून्य होगा, क्योंकि m है वो कभी शून्य हो नहीं सकता, इसलिए a इक्वल टू शून्य होगा। नेक्स्ट प्रश्न, चार युक्तियां जिनमें प्रत्येक की शक्ति 500 वाट है, 10 घंटे तक उपयोग में लाई जाती है, इनके द्वारा व्यय की गई ऊर्जा किलोवाट हावर में परिकलित कीजिए। इसका आंसर होगा कि एक युक्ति की शक्ति हमें क्या दी गई है, 500 वाट। चार युक्तियों की शक्ति क्या होगी, चार इंटू पांच सौ इक्वल टू दो हजार वाट। तो समय दिया गया है 10 घंटे, प्रयोग की गई ऊर्जा है वो क्या होगी, दो हजार इंटू दस, बीस हजार वाट घंटा। तो बीस हजार वाट घंटा को किलो वाट हावर में चेंज करने के लिए हम इसमें हजार का भाग देंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा, 20 किलो वाट हावर, मतलब 20 यूनिट है वो ऊर्जा प्राप्त होगी। नेक्स्ट प्रश्न है कि मुक्त रूप से गिरता एक पिंड अंततः धरती तक पहुंचने पर रुक जाता है, तो इसकी गतिज ऊर्जा का माप है वो क्या होगा। तो मुक्त रूप से गिरता पिंड क्या होता है, अंततः धरती पर पहुंचने पर रुक जाता है, तो इसकी गतिज ऊर्जा है वो निम्न प्रकार बदलती है। कुछ गतिज ऊर्जा है वो तो ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है, कुछ गतिज ऊर्जा घर्षण बल के विरुद्ध किए गए कार्य में के कारण ऊष्मीय ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है, कुछ गतिज ऊर्जा उसके विन्यास मतलब कॉन्फ़िगरेशन है में परिवर्तन लाकर स्थितिज ऊर्जा के रूप में परिवर्तित है वो हो जाती है।